डीडवाना, भारत देश में एक सबसे खास बात यह है कि देश में जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रतिबंधित होती है, उस चीज़ की खपत सबसे ज़्यादा होती है, चाहे वह चीज़ जानलेवा हो, चाहे या किसी को नुकसान पहुंचाने वाली हो, चाहे किसी की जान लेवे वाली हो, लेकिन जनता को इसको लेकर किस भी तरह की कोई परवाह नहीं होती है। जब तक स्वयं के घर में कोई घटना घटित नहीं हो जाती, तब तक किसी को उस चीज़ का एहसास तक नहीं होता है। जिस तरह प्लास्टिक मांझे के ऊपर सरकार के द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है, लेकिन कोई कठोर कानून प्लास्टिक मांझे को लेकर सरकार ने नहीं बनाया है, जिसके चलते इन व्यापारियों के हौसले बुलंद है। एवं यह अपने कुछ पैसों के लालच में लोगों की जान को जोखिम में डालते हैं। एवं भारी मात्रा में प्लास्टिक का मांझा पूरे भारत देश में चोरी छुपे बिकता हुआ नजर आ रहा है। होलसेल में करीब एक माझे की चरखी 100,150 रुपये की आती है। एफ 300 से 500 रुपये तक बिकती है। इसी तरह डीडवाना शहर की अगर बात की जाए तो डीडवाना शहर में ट्रांसपोर्ट के जरिए करीब एक हज़ार प्लास्टिक मांझे की पेटियां, जिनमें करीब साठ हज़ार प्लास्टिक मांझे की चरखियां होती है, वह डीडवाना में प्रवेश कर चुकी है। एवं अस्थायी रूप से बने हुए शहर में विभिन्न स्थानों पर गोदाम है, उन गोदामों में भी रखी जा चुकी है। करीब एक पेटी में साठ चरखी आती है। ऐसी एक हज़ार पेटियां डीडवाना में फिलहाल मौजूद है। एवं पंद्रह दिसंबर बाद में प्लास्टिक मांझे की बिक्री ज़्यादा तेज आरंभ हो जाएगी। प्लास्टिक मांझे को लेकर डीडवाना के कुछ युवा सुजानगढ़ से भी माल लेकर आते हैं। रोडवेज बस, प्राइवेट बस, खुद की मोटरसाइकिल, प्राइवेट संसाधनों व रेल के माध्यम से भी प्लास्टिक मांझे को लेकर यहां पर आते हैं। वह चोरी छुपे यहां पर बिक्री करते हैं। डीडवाना शहर में पाँच से सात बड़े व्यापारी है। एक व्यापारी के पास करीब 300 से 400 पेटी का माल नॉर्मल ही मिल जाता है। एवं 500 पेटी एक व्यापारी यहां पर एक सीजन में बिक्री करता है। इसी तरह छोटे छोटे अस्थायी रूप से भी व्यापारी जो गली मोहल्ले में 20-50 चरखियां सुजानगढ़ से लाकर यहां पर बेचते हैं। मौत का सामान खुलेआम बिकता है, सरकार की नाक के नीचे बिकता है, लेकिन सरकार प्रशासन इस पर कार्रवाई नहीं कर पाती है। कहीं ना कहीं अपनी खाना पूर्ति के चक्कर में इस तरह का मौत का मांझा बिकता है एवं लोगों की जान के साथ में खिलवाड़ होता है। जिस चीज़ पर सबसे ज़्यादा प्रतिबंध है वही चीज़ बिकती है, खुलेआम बिक रही है, सभी को पता है, लेकिन इस पर कार्रवाई नहीं होती है। जब भी कहते हैं तो एक ही चीज़ कहते हैं, आप बताएं हम कार्रवाई करते हैं, लेकिन सभी को पता होता है कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी है, लेकिन कार्रवाई करने के नाम पर सिर्फ खाना पूर्तियाँ होती है। हजारों की संख्या में प्लास्टिक मांझे की चरखियाँ डीडवाना में उपलब्ध है।
अस्थायी रूप से गोदाम में भी माल आ चुका है। वहीं 15 दिसंबर बाद में सुजानगढ़ से भी लोग छोटे छोटे टुकड़ों में माल लाकर यहां पर बेचेंगे एवं लोगों की जान के साथ में खेलेंगे। जिस तरह प्लास्टिक मांझे की वजह से पक्षियों की जान चली जाती है, वहीं कई बाइक सवार भी प्लास्टिक मांझे का शिकार हो जाते हैं, लेकिन इसकी परवाह किसी को नहीं है। सिर्फ अपने कुछ सेकंड के मजे के लिए लोगों की जान के साथ में आम जन खिलवाड़ कर रहे हैं एवं प्रशासन कार्रवाई नहीं कर रहा है।
कहेंगे।
प्लास्टिक मांझा जो बिकना बहुत ही हानिकारक है। इनके जो बेचने वाले में सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। पशु पक्षी भी घायल होते हैं, चलते राहगीर भी घायल होते हैं। इसमें सख्ती से कार्रवाई होनी चाहिए। ये नहीं कि खाली फॉर्मेलिटी के लिए, यहाँ तक खरीदने वाले पे भी कार्रवाई होनी चाहिए, जब इसको रोज लोग लग सकती है।
जिस तरह हजारों की संख्या में डीडवाना में प्लास्टिक मांझे की चरखियां आ चुकी है और उनकी बिक्री भी शुरू हो चुकी है, इसको लेकर क्या कहेंगे, किस तरह प्रशासन को इस पर कार्रवाई करनी चाहिए?
प्रशासन, नगर पालिका या आम जनता सबको सचेत रहकर इस पर सख्ती से कार्रवाई, विशेष तौर प्रशासन के माध्यम का पावर है, उनको सख्ती से कार्रवाई करनी चाहिए, तभी इस पर रोक लग सकती है।
जिस तरह जब तक किसी व्यक्ति के घर में कोई घटना घटित नहीं होती है तब तक वह व्यक्ति उस चीज को समझ नहीं पाता है।
नहीं, इस पे सभी सभी को मालूम है, लेकिन किसी के पेरेंट्स के बच्चे भी लेके उनको उनको घर वाले पेरेंट्स को भी मैं उस बच्चा अपने बच्चों को रोकना चाहिए। अगर घर में लाए तो उसको बांधनी चाहिए, उसको रोकना चाहिए किसी हालत में, तभी इसको रोक लग सकती है। और प्रशासन भी चाहिए कि इसको सख्ती से रोक लगाए।
जिस तरह एक प्रतिबंधित चीज खुलेआम इस तरह बिकती है।
ये सभी मिली भगत से होती है, इस पर रोक लगनी चाहिए।